ओम त्रियंबकम यजा महें सुगंधिम पुष्टी वर्धनम उर्वाव कम्यू बंधनान मृत्यूर मुक्षियमा मृतात ओम नहाशिवाय तुलसी के पोधे में डाल दे यह एक चीज जीवन भर नहीं होगी पैसों की कमी आज मैं आपको बताने वाना हूँ उस चीज के बारे में जो अगर आप तुलसी के पोधे में डालते हैं तो आपके घर में कभी भी पैसा कम नहीं होगा और बहुत ही कम समय में आप अमीर बनने लग जाओगे तुलसी को साक्षा लक्ष्मी माता का स्वरूप कहा गया है और जिन घरों में तुलसी का पोधा होता है ऐसे घरों में कभी भी किसी चीज का कोई संकट नहीं होता जिन घरों में तुर्सी के पोधे के पास घी का दीपक जलता है ऐसे घर साक्षा तीरत के समान कहे गए है नमश्कार आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल मैं पंडिक नीती शास्त्री आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ उमीद है आप सभी स्वस्थ होंगे और माका रानी की कृपा आप सभी के उपर बनी रहे प्यारे दर्शकों आज का एपिसोड बहुत इंपोर्टेट होने वाला है तो लेट्स स्टार्ट टूडेज एपिसोड मेरे प्यारे दर्शकों अगर आपके घर में पैसे से जुड़ी हुई परिशानी चल रही है या लंबे समय से आप पैसे की प्रोब्लम फेस कर रही है या आपकी जेब में पैसा नहीं टिकता या घर में पैसा आता तो बहुत है लेकिन पैसे की बरकत नहीं हो पाती तो अब जो ये उपाई मैं शेर करने जा रहा हूँ इस उपाई को आप करियेगा और बहुत जल्द माता रानी की क्रिपा से आपका सारा काम अच्छे से बनने लगेगा आपने सोमवार के दिन से ये कारिया प्रार्म गरना है अपने घर में जो तुल्सी का पोधा आपने लगाया हुआ है उस तुल्सी के पोधे के पास आपने गाएं का कच्छा दूध जीहा गाएं का कच्छा दूध लेकर के आपने एक चम्मच कच्छा दूध तुल्सी के पोधे की जड़ में डाल देना है ओम विश्णवे नमहा बोलते हुए आपने एक चम्मच कच्चा दूद तुलसी के पोधे में डाल देना है सुभे के टाइम नहा धो करके शुद्ध होने के बाद केवल आपने एकाद्शी के दिन और रविवार के दिन दूद नहीं डालना है बाकि आप सभी दिन तुलसी के पोधे की जड़ में एक चम्मच कच्चा दूद डालेंगे और जो आपकी मन की मनुकाबना है वो आप वहाँ पर बोल देंगे बहुत ही जल आपको देखते ही देखते बहुत कम दिनों में फायदा मिलने लगेगा और पैसे से जुड़ी हुई जो भी समस्याइं आपको आ रही है वो सारे समस्याइं आपकी दूर होंगी तो मेरे प्यारे साथियों एपसोड अच्छा लगा है तो लाइक शेर जरूर करिएगा जय माता की